इस वीडियो में हम केमिस्ट्री का क्वेश्चन करने वाले हैं। देखिए ये PRACTICE 2 है, इसका PRACTICE 1 कंप्लीट हो चुका है। अगर आप उसको नहीं देखे हैं तो उसको भी जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, जल अपघटन में ऊर्जा किस रूप में उत्पन्न होती है? जब जल अपघटन होता है तो उस समय जो ऊर्जा उत्पन्न होती है वो किस रूप में होती है? तो ऊर्जा देखिए अनेकों रूप में पाई जाती है, प्रकाश, ध्वनि, अम, ऊष्मा। तो कौन से रूपों में ये जल अपघटन में ऊर्जा उत्पन्न होती है? तो ये हो जाएगी ऊष्मा के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग होता है। जो क्रोमेटोग्राफी है उस तकनीक का उपयोग किसमें किया जाता है? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जो क्रोमेटोग्राफी होती है उस तकनीक का उपयोग कहाँ पर किया जाता है? एक मिश्रण से पदार्थों को अलग करने के लिए। कोई मिश्रण है उससे पदार्थों को अलग करने के लिए जो तकनीक उपयोग में लाई जाती है वो है क्रोमेटोग्राफी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिव मापी जाती है। तो जो रेडियो एक्टिव है उसको मापते हैं किससे? तो रेडियो एक्टिव को मापा जाता है गाइगर काउंटर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणविक संख्या जिसको कि जेड से रिप्रेजेंट किया जाता है और द्रव्यमान संख्या जिसको कि ए से रिप्रेजेंट किया जाता है, इसके एक परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? तो कोई भी परमाणविक संख्या है जेड और द्रव्यमान संख्या है ए, इसके एक परमाणु में जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगी वो क्या होती है? तो जितनी परमाणविक संख्या होती है उतने ही इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है, यानी कि जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या है वो डायरेक्टली किस पर रिलेटेड रहती है? परमाणविक संख्या पर। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, रासायनिक अभिक्रिया में निम्न प्रभावित होता है। तो जो रासायनिक अभिक्रिया होती है, केमिकल रिएक्शन होती है, उनमें से कौन-कौन सी चीज़ें प्रभावित होती हैं? तो वो हो जाएगा इलेक्ट्रॉन। यहाँ पर जो रासायनिक अभिक्रिया में केवल किस पर प्रभाव पड़ता है? इलेक्ट्रॉन पर प्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या और न्यूट्रॉनों की संख्या के योग को क्या कहते हैं? तो नाभिक जो होता है वहाँ पर देखिए ये नाभिक है और क्या होता है यहाँ पर प्रोटॉन होते हैं और न्यूट्रॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन इसके बाहर चक्कर लगाते हैं। तो नाभिक में जो प्रोटॉन होती है और न्यूट्रॉन होती है इनके संख्या के योग को क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है द्रव्यमान संख्या।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो तत्वों की परमाणु संख्या समान है किंतु इनके गुण भिन्न भिन्न हैं, तो वो क्या कहलाएंगे? जब दो तत्वों की परमाणु संख्या समान होती है और उनके गुण अलग अलग होते हैं तो ये क्या कहलाता है? आइसोटोप कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत रूप में परमाणु क्या है? अगर विद्युत रूप में देखें तो एक परमाणु क्या होता है? परमाणु जो होगा वो होगा उदासीन। विद्युत रूप में जो परमाणु होते हैं वे क्या होते हैं? उदासीन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल क्या है? वायुमंडल क्या है? ये एक एटोमेटिक नाइट्रोजन है या यौगिक है या मिश्रण है? तो देखिए वायुमंडल, वायुमंडल में क्या होता है? वायुमंडल में बहुत सारी चीज़ें मिक्स्ड रूप में होती हैं, जैसे नाइट्रोजन हो गया, यहाँ पर ऑक्सीजन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गए, यहाँ पर धूल के कण भी प्रेजेंट रहते हैं और ये एक निश्चित अनुपात में नहीं होते हैं, तो वो क्या कहलाएगा? मिक्सचर। अब यहाँ पर डिफरेंस समझिए, यौगिक किसको बोला जाता है और मिक्सचर किसको बोला जाता है। यौगिक के बारे में अगर देखें तो यौगिक किसको कहा जाता है? कोई भी तत्व यदि समान एक निश्चित अनुपात में हो तो उसे कहा जाता है यौगिक, और कोई भी जो भी चीज़ है वो अगर एक निश्चित अनुपात में ना होकर किसी भी अनुपात में प्रेजेंट रहता है तो वो क्या कहलाता है? मिश्र या मिश्रण कहलाता है। जैसे यौगिक के एग्जाम्पल देखें तो यौगिक के एग्जाम्पल में क्या हो जाएंगे? एच टू ओ, हाइड्रोजन के दो परमाणु ऑक्सीजन के एक परमाणु मिलकर ही यहाँ पर वाटर बना सकते हैं। अगर आप इसका परमाणु चेंज कर देंगे तो ये वाटर नहीं रह जाएगा। इसीलिए यौगिक क्या होता है? यौगिक एक निश्चित अनुपात में मिलाकर तत्वों को बनाया जाता है। तो केमिस्ट्री में जितने भी फॉर्मूलाज प्रेजेंट हैं वो सब एग्जाम्पल किसके हो जाएंगे? यौगिक के हो जाएंगे, क्योंकि फॉर्मूला क्या होता है? एक निश्चित रहता है, वो चेंज नहीं होता है। और मिक्सचर क्या हो गया? मिक्सचर देखिए हमारे वायुमंडल में जो भी चीज़ें पाई जाती है उसका कोई निश्चित अनुपात नहीं होता है, वो किस वो किसी भी अनुपात में वहाँ प्रेजेंट रहते हैं, तो वो क्या हो जाएगा? मिक्सचर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से सबसे छोटा कौन है? तो सबसे छोटा क्या होता है? प्रोटॉन होता है या इलेक्ट्रॉन होता है या परमाणु होता है या अणु होता है। तो सबसे छोटी की बात करें तो इतने में अगर देखो आप चारों ऑप्शन में तो कौन सा सबसे छोटा हो जाएगा? इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन क्या होता है? सबसे छोटा होता है। नेक्स्ट है, हाइड्रोजन में हाइड्रोजन जो परमाणु होता है इसमें न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? तो न्यूट्रॉन की संख्या बात करें तो यहाँ जो हो जाएगी वो जीरो होती है। क्यों? देखिए अब यहाँ पर हाइड्रोजन को हम इस तरीके से लिखते हैं तो हाइड्रोजन की जो परमाणु संख्या क्या होती है? वन होती है। तो जितने परमाणु संख्या होते हैं उतने ही उसके द्रव्यमान भी होते हैं, तो इसलिए इसके जो न्यूट्रॉन होते हैं वो क्या हो जाती है? जीरो होती है।
नेक्स्ट है, निम्न इलेक्ट्रॉनिक विन्यास किस तत्व को सूचित करता है? तो ये इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो कौन से तत्व को यहाँ पर बताता है? तो इसमें क्या करते हैं, सारे को ऐड कर लो। टू, यहाँ पर जितने भी दिया हुआ है configuration, two plus two plus five plus six plus one, इसको ऐड करने पर कितना आएगा? सिक्सटीन। तो जो सिक्सटीन होता है परमाणु संख्या किसकी होती है? सिक्सटीन किसकी होती है? ये होती है। तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, सिक्सटीन किसका होता है? सल्फर का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी तत्व के परमाणु की दूसरी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो दो आठ आठ के रूप में होती है। तो ये दूसरी कक्षा में पूछ रही है, तो दूसरी कक्षा में कितनी हो जाएगी? यहाँ दूसरी कक्षा में हो जाएगी आठ। तो ये क्या हो जाएगा? Option number A. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा कण अस्थायी होता है? तो कौन सा कण अस्थायी होता है? तो मैंने आपको बताया हुआ है कि जो न्यूट्रिनो होता है ये क्या होता है? अस्थायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से 20 न्यूट्रॉन 18 इलेक्ट्रॉन वाला कण कौन सा है? तो यहाँ पर जिसमें 20 न्यूट्रॉन हो और 18 इलेक्ट्रॉन हो, तो द्रव्यमान संख्या क्या होती है? तो यहाँ पर देखिए क्या होगा इसका आंसर, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं उतनी ही उसकी परमाणु संख्या रहती है और एक ही ऑप्शन है कि परमाणु संख्या क्या होता है, 18 इसमें दिया हुआ है। ठीक, परमाणु संख्या को नीचे लिखा जाता है, तो यही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोडियम क्लोराइड में क्या होता है? तो सोडियम क्लोराइड की बात करें तो सोडियम क्लोराइड में क्या होता है? वैद्युत संयोजी बंध होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से सबसे छोटा कण कौन सा है? तो जो इतने ऑप्शन दिए उसमें से सबसे छोटा कण कौन सा है? तो सबसे छोटे कण की अगर बात करें तो ये हो जाएगा प्रोटॉन। नेक्स्ट है, तत्वों और यौगिकों के अणुओं को किसके द्वारा दर्शाया जा सकता है? तो जो तत्व होते हैं और यौगिक होते हैं इनके अणुओं को किसके द्वारा दर्शाया जा सकता है? तो ये हो जाएगा रासायनिक सूत्र। जो तत्व और यौगिक होते हैं इनके अणुओं को रासायनिक सूत्र के द्वारा दर्शाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पदार्थ का सबसे छोटा कण जिसका स्वतंत्र अस्तित्व है और मूल पदार्थ के गुणधर्मों के को धारण किए रहता है वह क्या कहलाता है? तो ये जो डेफिनेशन है ये किसकी हो जाएगी? पदार्थ का सबसे छोटा कण जिसका स्वतंत्र अस्तित्व है और मूल पदार्थ के गुणधर्मों को अपनाए रहता है, यानी कि जो उसके मूल पदार्थ हैं उसकी जो भी प्रॉपर्टीज हैं उसको वो नहीं खोता, तो वो कौन हो जाएगा? अणु है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु की प्रभावी त्रिज्या होती है। जो परमाणु होते हैं उनकी जो त्रिज्या होती है, प्रभावी त्रिज्या, उसको किस पे मापा जाता है? तो ये हो जाएगा टेन के पावर माइनस टेन मीटर। और यहीं पे अगर नाभिक की पूछा होता तो नाभिक के लिए क्या होता है? नाभिक के लिए होता है एक फर्मी, और फर्मी क्या होता है? टेन की पावर माइनस फिफ्टीन। ठीक, तो यहाँ पर परमाणु की बोली है तो परमाणु की क्या हो, त्रिज्या क्या हो जाएगी? टेन की पावर माइनस टेन, और ये जो है वो हो जाएगी नाभिक की। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कथन। कथन क्या दिया हुआ है? तरलीकृत पेट्रोलियम गैस का प्रमुख घटक मीथेन होता है। दूसरा पढ़ते हैं, कारण क्या दिया हुआ है? मीथेन घरों तथा कारखानों में जलाने के लिए सीधे प्रयोग में लाई जा सकती है, जहां वह पाइपलाइनों में से उपलब्ध कराई जा सकती है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, ये बात तो सही कही गई है कि जो मीथेन होता है उसको जो घर होते हैं और कारखाने होते हैं इनमें जलाने के लिए सीधे ही प्रयोग में लाया जाता है और ये एक पाइपलाइनों से उपलब्ध कराई जा सकती है। तो ये घरों में उपयोग किया भी जाता है, पुराने टाइम में और भी ज़्यादा उपयोग होता था, लेकिन अब इसका उपयोग कम हो गया है। पहला क्या बोल रहा है कि तरलीकृत पेट्रोलियम गैस का प्रमुख घटक मीथेन होता है। देखिए पेट्रोलियम गैस का प्रमुख घटक मीथेन नहीं होता है, प्रोपेन होता है। ठीक है, तो ये आंसर गलत हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो इस अकॉर्डिंग में आंसर जो होगा वो कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि ए रॉन्ग है और आर सही है। नेक्स्ट है बायोगैस में मुख्यतः होती हैं, तो बायोगैस में कौन-कौन सी चीज़ें देखने को मिलती है? तो देखिए बायोगैस जिसकी हम अभी बात कर रहे थे मीथेन, मीथेन तो होती ही है, साथ में क्या होता है, इसके साथ होता है कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन नहीं होता, कार्बन डाइऑक्साइड होता है और मीथेन होता है। इसको दोनों को मिलाकर क्या कहा जाता है, बायोगैस। नेक्स्ट है इंडेन गैस यानी कि जिसको कि एलपीजी कहते हैं। तो एलपीजी का फुल फॉर्म क्या होता है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस। इसका जो मिश्रण होता है, कौन-कौन सी गैस का मिश्रण होता है, ये मिश्रण होता है प्रोपेन और ब्यूटेन का। नेक्स्ट है खाना बनाने में प्रयोग की जाने वाली जो गैस होती है वो मुख्यतः है, तो खाना बनाने में जो प्रयोग किया जाता है वह गैस कौन सी है, तो वो हो जाएगी मीथेन। मीथेन गैस का उपयोग हम खाना बनाने में करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, तरलीकृत पेट्रोलियम गैस एलपीजी का मुख्य आधार घटक क्या है? तो एलपीजी की बात करें तो मुख्य आधार घटक क्या हो जाएगा, ब्यूटेन। प्रोपेन भी इसमें रहता है, लेकिन यहाँ पर पूछा है कि मुख्य आधार, मुख्य जो आधार है वो कौन सा है, ब्यूटेन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एरोसोल का उदाहरण है। जो एरोसोल है इसके एग्जाम्पल कौन सा देखने को मिलेगा? तो यहाँ पर धुआं, एरो मतलब एयर, तो धुएं में ही एयर आएगा, बाकी सब चीज़ें तो यहाँ पर एलिमिनेट हो सकती हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिटमस प्राप्त किया जाता है। तो लिटमस जो होता है, लिटमस पेपर, जिससे कि अम्ल क्षार का पता भी लगा सकते हैं, तो ये जो है किससे प्राप्त होता है? तो ये प्राप्त होता है लाइकेन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह चुनिए जो मिश्रण नहीं है। मिश्रण का मैंने आपको बताया था, यौगिक क्या हो जाता है? यौगिक जो होता है एक निश्चित अनुपात में किसी चीज़ को आप मिलाते हैं तो वो बनता है यौगिक। और मिश्रण क्या होता है, कोई भी चीज़ है उसको आप एक अनुपात में नहीं मिला रहे हैं, अंदाजन मिला दे रहे हैं, तो वो क्या हो जाता है, मिश्रण होता है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि इसमें से कौन सा मिश्रण नहीं है, यानी कि यौगिक ढूंढिए तो आपको पता चल जाएगा कि मिश्रण नहीं है। तो क्या हो जाएगा, एलपीजी। एलपीजी जो होता है ये मिश्रण नहीं होता है, क्योंकि इसमें देखिए एक निश्चित अनुपात में यहाँ पर गैसों को मिलाया जाता है। बाकी जो गया वायु, वायु जो होता है एक मिश्रण है, आसुत जल भी मिश्रण है और गैसोलीन भी मिश्रण है। नेक्स्ट है जल के जो आयनिक गुणनफल होते हैं उसको किलोवाट, यहाँ पर जो आयनिक गुणनफल होता है उसको किसमें दर्शाया जाता है, किलोवाट का। इसमें से कौन सा है, तो जल के जो आयनिक गुणनफल है बेसिकली उसका जो यूनिट है उसको पूछा है। तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, यूनिट हो जाएगी ये, याद रखिएगा इसकी यूनिट क्या हो जाएगी ये। नेक्स्ट है शुद्ध जल का पीएच मान क्या होता है, तो शुद्ध जल का यहाँ पर पीएच की बात करें तो वो होता है सेवन। नेक्स्ट सामान्य गैस समीकरण है, तो सामान्य जो गैस समीकरण है वो क्या होता है, PV equal to N R T. ठीक, कौन सा हो जाएगा, PV equal to N R T. Next है पंकिल जल के निष्पादन के लिए किसका उपयोग किया जाता है, तो हमेशा जब भी निष्पादन दिया रहेगा तो इसके लिए किसका उपयोग करते हैं, फिटकरी, साधारण फिटकरी का यहाँ पर उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है अशुद्ध कपूर को शुद्ध किया जाता है, तो जो कपूर अशुद्ध होते हैं उनको शुद्ध करने के लिए किसका, कौन सी मेथड का यहाँ पर उपयोग किया जाता है, तो वह हो जाएगा ऊर्ध्वपातन। नेक्स्ट है पायस एक कोलाइड होता है, तो पायस जो होता है कोलाइड होता है, तो पायस का मैं आपको एग्जांपल बताती हूँ, वो हो जाएगा मिल्क। अब बताइए कि इसमें से कौन सा होगा, तो द्रव में द्रव, ठीक, मिल्क में देखिए वाटर और मिल्क दोनों ही क्या होते हैं, द्रव होते हैं। तो ये एक पायस का एग्जाम्पल है जो मिल्क है वो, तो ये क्या हो जाएगा, द्रव में द्रव का मिक्सचर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध एक ऐसा कोलाइडी तंत्र है जिसमें क्या होता है? तो दुग्ध ऐसा कोलाइडी तंत्र है जिसमें वसा को पानी में परिक्षेपित किया जाता है। वसा को किसमें परिक्षेपित किया जाता है? पानी में। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन प्राकृतिक ईंधन है? इनमें से आपको बताना है कि कौन सा एक प्राकृतिक ईंधन है। तो आंसर क्या हो जाएगा? पेट्रोलियम। पेट्रोलियम क्या होता है? एक ये नेचुरल जो होता है, नेचुरल ईंधन है, ठीक है। नेक्स्ट, डीजल इंजन में प्रयुक्त जो ईंधन है वह कौन सा होता है? डीजल इंजन में कौन से ईंधन का प्रयोग किया जाता है? तो डीजल की वाष्प और वायु, इसका उपयोग किया जाता है डीजल इंजन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वचालित वाहनों में प्रदूषण नियंत्रण हेतु प्रयुक्त सीएनजी में मुख्यतः क्या होता है? तो जो स्वचालित वाहन होते हैं उनमें प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए सीएनजी का उपयोग किया जाता है। तो उस सीएनजी में कौन सी यहाँ पर चीज़ें जो है वो प्रेजेंट रहती है? तो यहाँ पर सीएनजी में क्या होता है, मीथेन गैस प्रेजेंट यहाँ पर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कोयला, पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस जीवाश्म ईंधन है। दूसरी बोल रही है, गैसोहॉल, बेंजीन तथा अल्कोहल का मिश्रण है। भूतापीय ऊर्जा एक अपारस्परिक ऊर्जा स्रोत है। गोबर गैस में मुख्यतः मीथेन गैस होती है। अब इन चारों में से कौन सा यहाँ पर सही होगा? तो देखिए यहाँ पर गोबर गैस में मुख्यतः मीथेन गैस होती है, ये तो हमने पढ़ा हुआ है। भूतापीय ऊर्जा एक अपारस्परिक ऊर्जा का स्रोत है, ये भी सही हो है। और कोयला, पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस जीवाश्म ईंधन होते हैं, ये भी सही है। तो यहाँ पर वन, थर्ड और फोर्थ सही है, लेकिन ये ऑप्शन नंबर जो सेकंड है ये यहाँ पर रॉन्ग दिया हुआ है, यानी कि जो गैसोहॉल होता है वो बेंजीन और अल्कोहल का मिश्रण है, जो कि गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑयल ऑफ विट्रॉल का रासायनिक नाम क्या है? किसको कहा जाता है ऑयल ऑफ विट्रॉल? तो जो अम्लराज होता है H two S O four, इसी को कहा जाता है oil of vitriol. Next question है, सीमेंट की खोज किसने की थी? सीमेंट जो है इसकी खोज किया गया था जोसेफ एस्पिडिन के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिट्टी के तेल की क्वथनांक को किस ताप परिसर द्वारा दर्शाया जाता है? तो मिट्टी के जो तेल होते हैं इसके क्वथनांक को 150 डिग्री सेल्सियस से 300 डिग्री सेल्सियस के ताप पर दर्शाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन दिए हुए हैं, इनमें से फिर नीचे आपको कौन-कौन सा यहाँ पर सही है उसके अकॉर्डिंग आंसर लगाना है। तो देखिए पढ़िए क्या क्या है। पहला क्या दिया हुआ है, द्रवित प्राकृतिक गैस को अत्यधिक शीत ताप तथा उच्च दाब में द्रवित किया जाता है, जिसमें विशेष रूप से अभिकल्पित पात्रों में उसका संग्रहण अथवा परिवहन सुसाध्य हो सके। दूसरा, भारत में प्रथम एलएनजी टर्मिनल हासन में निर्मित हुआ है। तीसरा, द्रवित पेट्रोलियम गैस से प्राकृतिक गैस द्रवों का पृथक्करण किया जाता है और इनमें इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन तथा प्राकृतिक गैसोलीन सम्मिलित होता है। अब देखिए इन तीनों के अकॉर्डिंग कौन-कौन सा यहाँ राइट होने वाला है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो क्या है, ओनली वन, यानी कि जो द्रवित प्राकृतिक गैस को अत्यधिक शीत ताप तथा उच्च दाब में द्रवित किया जाता है, जिसमें विशेष रूप से अभिकल्पित पात्रों में उसका संग्रहण अथवा परिवहन सुसाध्य हो सके। ये दोनों रॉन्ग है। नेक्स्ट है, गोबर गैस में मुख्यतः कौन सी तत्व होती है? तो मैंने आपको बताया गोबर गैस और बायोगैस दोनों एक ही चीज़ है। तो बायोगैस में मुख्यतः कौन सी चीज़ें होती, कौन सी तत्व होती है, तो वो हो जाएगा मीथेन। नेक्स्ट है, ऑक्टेन संख्या गुणवत्ता का माप है। जो ऑक्टेन संख्या होती है और जो सीटेन संख्या होती है, ये दोनों किसकी गुणवत्ता मापते हैं? तो जो ऑक्टेन संख्या है ये मापती है पेट्रोल की, और जो सीटेन संख्या है वो जो है डीजल की गुणवत्ता को मापता है।